महाराष्टर में सोयाबीन उत्पादक किसानों की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रही। प्रतिक्विंटल के दर्स से सोयाबीन बेचने पर मजबूर होना पड़ा। जालना जिले की मंडी में किसानों को नियूंतम दाम सिर्फ 30 रुपे किलो मिला। किसानों को इस साल MSP से काफी कम भाव मिल रहा है। ऐसा भी नहीं है कि महाराश्र में आवग बहुत ज्यादा हो रही है। कई मंडियों में आवग कम पहुँच रही है बावजूद इसके किसानों को सही दाम नहीं मिल रहा। व्यपारी किसानों से सोयाबीन 4100 रुपे प्रतिक्विंटल के हिसाब से खरीद रहे हैं। वहीं महाराश्र स्टेट अग्रिकल्चर प्राइस कमिशन के पूरव चेयर्मेन पाशा पटेल दावा करते हैं कि महाराश्र में सोयाबीन उत्पादन की लागत प्रतिक्विंटल 6234 रुपे आती है। की केंदर स्रकार ने सोयाबीन की लागत प्रतिक्विंटल 3029 रुपे ही बताई है। की किसान आर्थिक संकट में नजर आ रहे हैं। किसानों का कहना है कि अगले साल से इसकी खेती बंद कर देंगे। एरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी किसानों की लागत प्रतिक्विंटल 3029 र violेगती का किसान आर्थिक्विंटल 3029 रुपे टास्ट्रिक्वे भी off